वेलकम प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात कर रहे हैं वर्कशीट नंबर 49 के बारे में। The learner can use punctuation marks correctly, यानी पंक्चुएशन मार्क्स का अपने को यूज करना है सही तरीके से, यानी कहाँ कहाँ पे इनका यूज होगा। रीराइट द फ्लोइंग पैराग्राफ, एक पैराग्राफ अपने पास दिया गया है, इसको रीराइट करना है, यानी दोबारा नीचे स्पेस में खाली स्थान पे लिखना है। यूजिंग अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क्स, यानी जो उचित पंक्चुएशन मार्क्स है उनका यूज करना है, जैसे कैपिटल लेटर्स कहाँ आता है, कॉमा, फुल स्टॉप, इनका यूज करते हुए अपने को लिखना है। जैसे ये अपने पास एक पैराग्राफ दिया गया, my brother is studying in government middle school Gokulpura, we like his school very much and I also want to go to his school. In my school there are many good teacher, students and friends also. यानी इसको क्या करना है, दोबारा रीराइट करना है, यानी उचित कैपिटल लेटर्स, कॉमा और फुल स्टॉप का पंक्चुएशन मार्क्स का यूज करते हो। जैसे यहाँ पे स्टार्टिंग जो वर्ड लेटर होता है वो बड़ा लिखा जाता है, यानी कैपिटल में लिखा जाता है, तो इसको एम को क्या करना है, यहाँ पे कैपिटल करना है, माई। उसके बाद में यानी पूरा ब्रदर यानी गवर्नमेंट मिडिल स्कूल, यानी जो गोकुलपुरा है, अब इसको क्या करना है, जी को बड़ा करना है, बाकी ये पूरा आ जाएगा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सेम लिखना है। यहाँ पे जैसे ब्रदर से लेके ये पूरा का पूरा सेम आ जाएगा, इज स्टडिंग। उसके बाद में गोकुलपुरा को क्या करना है, जी को बड़ा करना है, यानी गोकुलपुरा, गोकुलपुरा को क्या करना है, यानी ये जो जी है इसको क्या करना है, अपने को कैपिटल में लिखना है। उसके बाद में we like his school very much and जो आई लिखा गया है यहाँ पे, इस आई को भी क्या करना है, अपने को कैपिटल लिखना है, यानी बड़ा लिखना है आई को। उसके बाद में लिखना है आई ओस टू स्कूल, स्कूल के बाद में अपने को फुल स्टॉप लगाना है, यानी स्कूल है इसके बाद में अपने को क्या लगाना है, फुल स्टॉप लगाना है, यानी इसको रीराइट यानी नीचे दोबारा लिखना है। क्या करना है, अपने को फुल स्टॉप लगा देना है स्कूल के बाद में। उसके बाद में जो इन है तो इन का क्या करना है अपने को, यानी इसका इन का आई बड़ा कर देना है, इनका आई बड़ा लिख देंगे इसे in. In my school there are many good teachers, तो टीचर्स लिखा गया है, उसके बाद में अपने को क्या करना है, एक बार मैं अपने को लिख के बता देता हूँ। यानी जो टीचर्स लिखा गया है तो टीचर्स के बाद में क्या लगाना है, अपने को कोमा लगाना है, यानी टीचर्स स्टूडेंट्स दोनों साथ में लिखे गए हैं तो आपको टीचर्स के बाद में कोमा लगा देना है, टीचर्स कोमा लगा के स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स ऑल्सो। इस तरीके से इनको क्या करना है, अपने को पूरा करना है। यानी अब कहाँ कहाँ कैपिटल करना है, जैसे पहला कलर चेंज करके आपको दिखा देता हूँ, जैसे एम कैपिटल करना है, उसके बाद में जी कैपिटल करना है, आई को कैपिटल करना है और यहाँ पे अपने को फुल स्टॉप लगाना है और स्टूडेंट्स और यहाँ के बीच में क्या लगाना है, अपने को कोमा लगाना है। इस तरीके से क्या हो जाएगा, ये कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं rewrite the given sentence in our hand writings using, using capital letters, small letters and correct punctuation marks wherever required. यानी रिक्वायर्ड के अकॉर्डिंग इनको स्मॉल लेटर्स, कैपिटल, कैपिटल लेटर्स के अंदर क्या करना है, सेट करना है। कैसे, जैसे माय नेम इज राकेश, तो पहला जो लेटर होता है वो क्या होता है, कैपिटल होता है, तो एम को क्या करना है, अपने को कैपिटल करना है, तो माई नेम इज, और नाम कहीं भी आ जाए तो उसका भी फर्स्ट लेटर क्या करना होता है, कैपिटल करना होता है। नाम कहीं भी लिखा हो, फर्स्ट में, मिडल में, लास्ट में, कहीं भी, और उसके बाद में अपने को क्या लगाना है, फुल स्टॉप लगाना है। नेक्स्ट है मोक्षा लिव्स इन जोधपुर, तो मोक्षा का एम क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा, यानी नाम है तो मोक्षा का एल सॉरी एम कैपिटल हो गया। उसके बाद में लिव्स इन जो जोधपुर है तो इसका जे क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा, यानी ये भी क्या है, नाम है, नाउन है, तो इसका पहला यानी वर्ड्स जो फर्स्ट लेटर है वो क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा। नेक्स्ट है यस, तो यस क्या लिखा जाता है यहाँ पे, स्टार्टिंग में जब यस आता है तो यस लिखा जाता है कैपिटल में, यस मैम, उसके बाद में अपने को लिखना है मैम कोमा, उसके बाद में जो आई है तो आई क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा, I am. उसके बाद में जो सोनिया है, सोनिया का एस क्या हो जाएगा, बड़ा, यानी एस कैपिटल हो जाएगा, सोनिया, और क्या लगाना है अपने को, फुल स्टॉप लगाना है। नेक्स्ट है वेयर इज योर पेंसिल, यानी तुम्हारी पेंसिल कहाँ है, तो ये जब इसको रीराइट करेंगे तो डब्ल्यू एच है तो डब्ल्यू क्या हो जाएगा, बड़ा, तो यहाँ लिखना है वेयर इज योर पेंसिल, और जब डब्ल्यू एच वर्ड वाला है तो इसके लास्ट में क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क, तो यहाँ पे अपने को लगाना है क्वेश्चन मार्क। इस तरीके से इसको क्या करना है, कंप्लीट करना है। यह है अपनी worksheet number 49। Thank you.